कि अग्जांपल टीक है नाव एक और हमने एलेक्ट्रकेमिकल सेल लिया जैसे अलुमीनियुम आटम इन कांटक्वित अलुमीनियुम आयन और यहां हमने ले लिए कॉपर आयन इस इन कांटक्वित कॉपर आटम कि यह सब्सक्राइब करेंगे तो पहले आपका हाफ सब्सक्राइब फिर कंप्लीट सब्सक्राइब उससे आपको टोटल नमर ऑफ एलक्ट्रोन एक्स्चेंग दूरिंग प्रॉसेस पता चलेंगे और फिर आप यह मैं पॉप सब्सक्राइब करेंगे इस इट क्लियर जैसे देगे एट नहीं आट क्या हुआ एलुमिनियम आटम इस तो इन्टो एलुमिनियम आएन बाइलूजिंग फ्री एलेक्रों और क्याफर पर रेडेक्शन होगा तो कॉपर आयन एक्सप्ट दू एलेक्टों हिर एलुमिनियम आटम आएन तो सहरक्विं की इस से निचनल नमार्स मुझा हुआ है नहीं ने टॉटाल न इयोलुमिनयम आएन माईन क्या आपका एलुमिनियम आएन कंवैं देख म्यां इकल दिखाट सहल्बेसें था च्कॉरालड आटम इस सतर मृ ट 라टम अट फॉपर नहीं हुए 6, E cell is supposed to E cell minus 0.0591 upon 6 divided by E cell is supposed to E cell minus 0.0591 upon 6 into log of concentration of product ion, अभी product ion की पावर क्या हुद है गी 2, जो की स्किमेटिक अपूरिशन क्या है 2, and copper ion, और copper ion की पावर क्या हुद है गी 3, so that is your equation of E cell. Is it clear? सब्सक्राइब को अन्फर्म अनिदाओ इसमें कुछ दाओ आप चलिए नमारिकल कोशिन करते है तो और आपको आइडिया हो दाएगा कि क्यासे प्रसेस हो रहा है अब यह जो आपने जर्नल इक्रेशन लिया उसना आप नमारिकल वेल्यू से लिए जैसे अब आपका इस बार ना कॉश्ण कि यह दिवान एलेक्ट्रो क्रेमिकल सेल इन विच पॉपर आटम आपको दे रखी है वन मोल और इस तरफ है आपके इस सिल्वर आयन इस बिन कांट । इस बार आटम अपक्र इससल्वर ऑन प्रिटाब कि यह त至 लिए इस ट्रफं एल्ना टिंग अप। the emf of cell if enode cathode and enode anode है तो दौना दे रख disclose श्तवर और सेट्रिक जनलकाद पोटिशल है आपका वॉंट यह इसरके करना है वे पहले हम से लिखने हैं है यह कोश्क्षिन है तो फिफि Champions करने से पहले पहले हम लिख लेते हैं यह है यह अन्य एन्प पर इस्टोगा पर रिडक्शन दैशड तो यह क्या हुआ यहा। कि लिख विखेंच है और कंषर और क case न फिर किया हुआ इस इल्वर एक्षेन आपको लिखना रहेगा और पर हमेशा ऑक्सिडेशन हो रहा है तो एक्टम आइन में अपको होगी तो और और यहां एक्टम आइनल्स अपकी बैलेस्ट करनी पड़े देगें हो या एक एलेक्ट्रोन गेंड हो रहा है तो उसको बैलेंस करने के लिए 2 से मंटिप्लाइए के लिए 2, 2 और ये 2 अब आपके लिएक्शन लिखी हमने है तो यह हुआ कॉपर एक्टम रियक्ट्रोन एक्षिंट कितने हो रहे हैं कितने एलेक्ट्रोन एक्षिंट हो रहे हैं दो आप कहले एस्यल कम करने से पहले ई-nald इब मांद होता है नहीं हो आपका स्लिवर एलेक्टार्ड और और आपका होकर रिए communications ऐख होर होड मैनस इनॉर्ट स्टेंडर्ड यह हो गया पॉइंट जीरो माइनस पॉइंट थी फॉइंट जीरो माइनस पॉइंट थी फॉइंट थी फॉइंट तो यह वैल्यू किन्या गई पॉइंट एक टॉइंट सेल आगया को अगए अग्या संट्वार्ट नापी सेल घृम इसल इसकुरी नौट सेल थीडिकली फॉइंट जीरो फाइब्ड फॉइंट पॉइंट तो लोग संसेंट्रेशन ओ तो प्रॉड़क्त दाएं Cu2 plus upon concentration of silver iron 2 square क्यों कि यहां 2 silver iron तो देखे E cell क्या हुआ 0.46 minus 0.0591 0.0591 0.0591 divided by 2 log of concentration of copper iron 1 and concentration of silver iron यह भी 1 1 upon 1 का square log 1 होता है 0 क्या होता है 0 तो यह वाली पूरी value हो जाएगी 0 तो E cell वही आएगा जो आपका E naught cell आए तो E cell की value क्या हो जाएगी 0.46 is that clear is it clear आस रा स्वाinga जिक है आप बते कि इसी के अंडर भी इसी तर्ड डिकाय तर्ड टौनर की थे आना कि थे मिण्सक्ट्रूस ने नचेड गाटर डिकायो थे वर एंद पूलर और ट मॉलडर एंद फुमोलर और सुल्ब एंद विड्टीशन इस इस 0.05 molar, इसके अंदर मैंने चेंज कर दिया, सकेंड कोशन कि इसकी इसकी कंस्ट्रेशन लेली 2 molar और यहां कंस्ट्रेशन लेली मैंने 0.05 molar तो थेके बाकी सारा प्रोसेस एसटी होई रहने वाला है, यहां जो वन और वन था वो चेंड होदा एगा आपकि पूरा प्रॉस्टस हो ही रहाएगा पहले आप से अप्रर्विए लिए पिए निरुनद्र अप्ट्रॉस्ट और क्यों लेट करेंगे फिर इसल क्विए कारें के लिए यह यह जो कंसेंट्रेशन थी वह चेंज कर देखेंगे भी देखे एसल is equal to 0.46 minus 0.0591 upon 2 log concentration of copper iron concentration of copper iron कितनी है तो और concentration of silver iron है 0.05 यहीं 5 into 10 to the power minus 2 का square क्योंकि 0.05 को हमने लिखा 5 into 10 to the power minus 2 और इसका square कर दिया अब इस पार्ट को आपको solve करना है तो कैसे solve करेंगे देखे लिए इसल is equal to e not cell minus 0.0591 upon 2 log 2 upon यह हो गया 25 into 10 to the power minus 4 तो इसल क्या हो गया 0.46 minus 0.0591 upon 2 log 2 by 25 and 10 to the power 4 तो बाहने रहने रहने तो हदे यह हो यह यह फोर यह यह हो गया कि लॉइट है कि लॉइट है कि लॉइट है कि लॉइट है तो यह तो आप एट और हंडिट को अलग कर दिए या फिर डायक लिए आप टैपुलेट करना चाहें तो देखिए यह आपका इतना होगा डैसिंगल से पहले कितना होगा तो यह तो यह तो यह तो कि लिए आपको चेक्ट करना है 80 के corresponding 0 क्या check करना है 80 के corresponding 0 तो ये value आ जाएगी 0.2010 ना इंप्रूट दी करेंगे तो जाएगी 309 ये हो जाएगा 9030 तो log value आएगी 2.9030 अब log table से इसको calculate कर सकते है ठीक है या फिर दूसा तरीका मैं आपको बता रहा हूँ calculate करने का log 800 को क्या लिखा log 800 दिखा log 8 into 100 फिर log 8 into B की property लगाई log 8 plus log 100 ठीक है log 8 को लिखा 2 to power 3 और log 100 की direct value जाएगी 2 ये लोग 10 की value होती है 1 log 100 की value होती है ठीक है और यह हो जाएगा 3 log 2 plus 2 तो ये 3 log 2 की value आपको याद रखनी है 0.3010 plus 2 यह हो जाएगा 2.9030 यह आपका log 800 का value हो जाएगा तो log calculate करने के लिए आपके पास basic log के rule आपको याद रखना है और कुछ log values आपको याद रखनी है जैसे log 2 की value होती है 0.3010 log 3 की value होती है 0.4771 log 5 की value होती है 0.6991 ठीक है 0.6990 यह 3 values आपको याद रखनी है log 2, 3, 5 और हो सके तो नमबर को आप ट्राइज करिए उसके प्राइम ट्राइज करिए उसके प्राइम ट्राइज करिए सपोज ऐसा ही नमबर आ जाता है जिसमें log 2, 3, 5 यूज नहीं हो रहे है तो फिर आप log table यूज करके calculate कर सके log table में आपको पहले characteristic चेक करना पड़ेगा और मैंटिसा चेक करना पड़ेगा मैंटिसा के लिए वह आपकी natural log table जो होती है वह यूज की जाती है characteristic के लिए तो रूल आपको पता ही है decimal से पहले कितने digits है हो चेक करने है क्या रहेगा characteristic पता चल जाएगा तो आप यह value आगई log के लिए तो log का value कैसे आया e cell is equal to 0.46 minus 0.0591 upon 2 into 2.903 अब यह value numerically आपको क्या करने है as you solve this value you will get a value of e cell क्या मिल जाएगा आपको e cell मिल जाएगा ठीक है और यह value आएगी आपकी 0.374 इतने आएगी 0.374 वोल इस तरीके सापको e cell की value at different percentage is it clear समझ में आया आप लोगो को इसमें को इसमें कोई point आपको नहीं समझ में आ रहा है तो बताईए एक और question discuss करें एक और question discuss करना है hello आप प्रेक्टिस करेंगे तो और दिए question जो है वो confirmly आपको board exam में मिलेगा यह इस वराइटी का question आपको confirmly exam में आने वाला है जैसा आपको दिया next question है chromium atom is in contact with chromium iron concentration point one molar यह आपका anode है और ferrous iron of concentration zero point zero one molar is in contact with iron यह negative चीक है और आपको दोनों की standard एक्टावर्ट केशल दे रखने हैं यह दे रखा है minus point seven five volt और फेरस का दे रखा है minus point four five four चीक है और आपको calculate करना है now calculate the ease set ठीक है तो वड़ी solve करने का तरीका पहले half cell reactions लिखेंगे half cell reaction लिखे anode क्या हो रहा है oxidation chromium atom converted into chromium iron by losing three electrons देखें कुछ भी नहीं है आपको oxidation state atom की oxidation state में convert हो रहा होगा आपको यहां दे रखा होगा तो आपको confused नहीं हो रहा है कि करना है chromium atom is converted into chromium iron और positive chromium iron by losing three electrons यह हो गया anode for oxidation cathode पर क्या हो रहा है reduction ferrous iron is converted into ferrous atom Fv2 plus by losing gaining two electron and converted into iron atom अब देखें यह 3 electron lose हो रहे है यह 2 gain हो रहे है electron action proper नहीं है balance करना पड़ेगा इसको 2 से multiply करेंगे इसको 3 से और balance करते हैं तो देखें 2 chromium atom react with 3 ferrous iron converted into 2 chromium iron and 3 ferrous iron atom and the number of electron action कितने होंगे इस process में 6 कितने हो दाएंगे 6 अब हम calculate कर लेंगे पहले E0 cell जोगी E cell calculate करने के लिए E0 cell calculate करना पड़ेगा that is E0 cathode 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 यह है minus E0 anode ठीक है तो यह आया minus 0.45 minus minus 0.75 तो यह हो गया 0.30 गोड E0 cell कितना आगया आपका 0.30 गोड़ेगा 0.30 गोड़ेगा 0.30 गोड़ेगा 10 गोड़ेगा 0.30 0.30 गोड़ेगा पॉड़ेगा 0.30 गोड़ेगा 0.30 गोड़ेगा 0.25 E0 cell 0.30 0.40 तो इससे इस सब्सक्राइशन के अंदर नर्स के एपलिकेशन की डिसकस करेंगे तो उसमें सबसे पहला किकेशन के यह आता है तो चेक्ट डा सपॉंटनिंटी अप्रॉशस तो वो कैसे चेक्ट करता है वी ज़स्ट चेकाऊट दॉई अफ टी आप टी नौट सैल कम्स पॉजेटिव मिस आपका प्रॉसेस क्या है इस पॉंटेनियस और इसलिवा रही वाल्य नेगेटिव आती है मिस दाट प्रॉसेस नहीं है यह पूरा प्रोसेस आपको क्रेशन के अंदर बताना रहता है तो इसल इस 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 इन आट सेल माइनस 0.0591 अपॉर्ण सिक्स नंबर अग्रों एक्ट्रान एक्ट्राइशन सिक्स लॉग ऑफ फंसेंट्रेशन आप फैरसायन अब देगे ओवराइशन वह चाहि हुआ कि अध्री कोपर एक शेट्री क्रों इंट्रीक्रों एक तुमियू अग्ट्वित रॉड्य नीट थि बिक रॉट्ली इं आपको फैरसायन की सिटिवर्ण रोमियम्ः नका व्युवार्ण का स्वेर मार्न पार्ली का स्वेर वैड पैर शांत्यूंवेशन का प्रीट आपको रिक्वाइड गाया कि यह नर्स एक्वेशन से इसल लिखने के लिए तो अब इसल क्या हो गया 0.30-0.059 1.6 लोग अब प्रोमियम आइन की कंसेंट्रेशन आपको देरके 0.1 का स्क्वेर 0.1 1.1 एंट्यू .प 1 इंटू 10 त कवार मैनस 2 का छोलिकी OF उसको सॉल्क करा डिचेटी इसल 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 डायगोर स्फदीन पोई 0.30-0.059 10-faced इसल क galax लोग यह आपका 1 इंटू 10 त कवार मानस 2 और यह है 1 इंटू 10 त कवार मैनस 6 प technical इसको सॉल करने देगे ई सेल इसको तो 0.30-0.0591 अप्वाइन 6 लॉग यह आपका 1 इंटू 10 कोआ मैंस 2 और यह है 1 इंटू 10 कोआ मैंस 6 एक है तो यह हो गया इसल 0.30-0.0591 अपन 6 यह हो जाएगा 10 to the power 4 उपर जाएगा तो और 10 to the power 4 का लोग वेल्व क्या हो जाएगा 4 प्रेकि 4 आगे जाएगा 4 लोग 10 यह हो जाएगा 4 लोग 10 लोग की टीट पावर M हो था है तो M की पावर जो हो आगया आजा दिये और लोग 10 की वैल्यों होती है 1 तो यह हो गया 1 इसको सॉल्ट करेंगे तो यह 0.06 ले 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 अपने यह 0.04 तो अप्रॉक्सिमेट आपका यह वैल्यों हो जाएगा का विडिकेशन कर सकते है 0.05 91 को क्या वर लिए डर ले भी पावर 0.06 więc 0.06 divided by 3, 0.02 into 2, 0.04, 0.30 message 0.04 गया, 0.26, this is the E cell of the reaction, is it clear, I think, यह point आपको clear हो गया होगा भी, कि क्या the question number four, related to the nurse equation, you just find out, question च्याय है अपका, मैं रूपीत कर रहा हूँ, write the nurse equation and find the EMF of the following cell at 298 Kelvin and the, and your, electrochemical cell representation is like that, इन ची का झा घर्म निया दू युइवित ही प्रोमाइई री निया य्पित का ऐसे खंय दिगू कलन्य नियुंद निये 2 ही जू और घ्दाव टोछन जंगास इस इस राणोर लिए just now right one side of the electrochemical cell is basically method and left one side is पराऌँ now this Left hand side is basically a standard hydrogen or रिछेटर and this right hand side is again rugged यहां भी प्लेटिनम है तो प्लेटिनम जी आपका इनर्टाओः और यही रिक्ताओद है नाव वें जी युषे लेक्टाओद तो हमेश्या क्या होता है Hydrogen और अन अट पर हमेशा क्या होता है? Oxidation होता है सो first we write down the halp sert relations of this electrochemical cell and find out the number of electron exchange so at anode क्या होगा? Oxidation होगा और what is oxidation? Loss of electrons so देखे Loss of electron कैसे होगा? इस electron के दे अदर आपके पास ग्रोमाइड आयन है तो ग्रोमाइड आयन लूजेज दा इलेक्ट्रॉन एंड कंवर्टेट इंटू ग्रोमीन मॉलीक्यूल यह आपका स्या रेक्षिन हो गया और क्या होगा रोल्हा आपके संटो में सब्सक्रिए आपका स्भीसितार आपका स्फिताण प्रिसलीं में गांए फेलेक्फयी स्ञुज खुया है रोमाइड और भूशिए फिस ग्रोमाइड तापके लियूसियान है特別 is converted into bromine plus H2O and the number of electron action is N अभी के E cell calculate करने के लिए reaction क्या होगी E cell is equal to E0 cell minus 0.0591 upon 2 log of concentration of product to the concentration of the reactants अब first we have calculate the E cell, E0 cell E0 cell कैसे calculate होगा E0 cathode, cathode में आपका standard hydrogen electrode है तो H plus and H2 minus E0 bromine तो देखें यह दोनों electrode जो है दोनों जो material है वो inert electrode है तो इनका standard जो electrode potential होगा वो क्या रहेगा? 0 क्या रहेगा? 0 एक सेखेंट आइडो जनका 0 है एक सेखेंट एक सेखेंट प्रोमीन का है प्रोक्त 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 होगा प्रोक्त प्रोक्त फेजै रहे है कि ब्रोमीन का है 1.08 कि इतना है 1.08 विसिबल है पोर्ट तो दीए इसका 0-1.08 क्या आ गया माइनस 1.08 वोल्ट या आगया E0 सेल अब मैं काल्कुलेट क्या करना है E-Cell काल्कुलेट करना है so how to calculate the E-Cell E-Cell equals to E-Cell minus 0.0591 upon 2 log of concentration of product प्रोड़क्त मॉलीक्यूल्स है और दौना रियक्तेंट आयन है इससे पहले तक जो भी हम दिसकस किया है उसमें एक प्रोड़क्त आयन होता था एक रियक्तेंट आयन होता था अब यहां पर कोई भी प्रोड़क्त आयन ही नहीं जोना रियक्तेंट आयन है प्रोड़क्त प्रोड़क्त यह क्या है मॉलीक्यूल से तो इससे क्या हो जाएगा भी नगा-1.08-0.059-1.2-1.0.059-2.0.059-1.2-1.5-1.5-2.001 जैने रिए एक रखी एक रिए न से ग्रोड़क्तेंट आयन होता था रही रहा था-2.002-2.002-2.002-2.002-2.001 जैने रिखी नसे रिखी न से मारी पार-2.002-2.002-2.002-2.002 .5-2.002-2.002-2.002-2.002- और यो कहो, धिक रहोगा, यो य्योंde टौँगा, माध भी योगा, नेक पन कॉई अची भी सम्नाट लूगा, नेक अची अाच Town Delhi minus 0.03, इसको सॉल किया, that is log 10 to the power 8 minus log 9, 1.08 minus 0.03, that is 8 log 10 minus 9 corner, 3 square, 2 log 3, 2 log 3, 2 log 3, minus 1.08 minus 0.03, यह होगा 8 minus 2 into 0.4771, और जब आप इस वैल्यू को सॉल करेंगे, यह आ जाएगा, minus 1.08 minus 0.03 into 8 minus, यह जो वैल्यू है, इस वैल्यू को मुल्टिक्लाइ करेंगे, तो 8 minus अब यह वैल्यू सफ्राव होगी, the value becomes 7.0457, और लिसको the multiplier के, यह आना value यह जाएगी, so this value comes minus 1.29 volt, so answer will be minus 1.29 volt, इक है, is it clear? झाल झाल